नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल द क्रिप्टो बिज पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में मैं हाजिर हूं आप सबके सामने फिर से daily news and crypto analysis के साथ में। आज इस वीडियो में हम लोग काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों पे बात करने वाले हैं और काफ़ी सारी ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट हैं जो भारत सरकार में के द्वारा बाइनेंस को रिलेटेड जारी की गई हैं। प्लस उसके अलावा मार्केट में और भी दो तीन ऐसी अपडेट आई हैं जिसकी वजह से कई सारे क्रिप्टो के जो हैं प्राइस में डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग वीडियो के स्टार्टिंग में बात कर लेते हैं टॉप गेनर्स और टॉप लूजर्स की जो मार्केट के पिछले 24 आवर्स के हैं। तो आप लोग देख सकते हैं टॉप गेनर्स में जो सबसे पहले है वो जेड माइन टोकन है, वो 370 परसेंट अप चल रहा है 24 आवर्स के टाइम पीरियड में। उसके बाद एक्सेस प्रोटोकॉल है 62 परसेंट का अप चल रहा है और हीरोज ऑफ माविया, हीरोज ऑफ माविया जो है ये 44 परसेंट अप चल रहा है। इसका क्योंकि एयर ड्रॉप डिस्ट्रीब्यूशन हुआ था अभी जल्दी ही, और आप को अगर इसके बारे में नहीं पता होगा तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, वहाँ से आपको आने वाले क्रिप्टो एयर ड्रॉप के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और जब हीरो ऑफ माविया जब लॉन्च हुआ था तो इसका price around thirty five to forty dollar के अराउंड था, लेकिन जो एयर ड्रॉप में लोगों को टोकन मिला था वो मैक्सिमम लोगों ने सेल आउट किया और उसके वजह से उसका जो प्राइस था फिर से दो से पाँच डॉलर के बीच में आके डाउन हुआ। लेकिन एक्सपर्ट कहते हैं कि ये जल्द ही एक बार जब एयर ड्रॉप के लोग निकल जाएंगे इसमें से तो ये फिर से पिकअप लेगा और इसका प्राइस जो है ऊपर जाएगा। उसके अलावा एक नया लिस्टिंग हुआ कल डायमेंशन करके, ये काफ़ी बड़े बड़े एक्सचेंजेस पर लिस्टिंग हुआ इवन ऑन बाइनेंस पे, तो ये फाइव डॉलर के अराउंड ये ट्रेंड कर रहा है, फोर्टी परसेंट अप है पिछले ट्वेंटी फोर आवर्स में। इसके प्राइस में एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। प्लस एक ये क्रोमिया करके सी एच आर टोकन है, काफ़ी पुराना कॉइन है ये, इसमें भी ट्वेंटी परसेंट का ग्रोथ है, एक्स पी आर में ग्रोथ है। और ये कुछ बड़े टोकन है जिनमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है, जैसे जैसे बोल रहा नज़दीक आ रहा है इनके प्राइस में एक अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है। प्लस जो ट्वेंटी फोर आवर्स के टॉप डाउन कॉइन है, टॉप उसमें मल्टी चेन है। मल्टी चेन क्यों है इसको देखिए, दो तीन चीज़ें हैं। मल्टी चेन को कुछ एक्सचेंजेस से डीलिस्ट किया गया, उसके अलावा मोनेरो के भी कुछ एक्सचेंजेस से डीलिस्ट किया गया है। मोनेरो में आप लोग देख सकते हैं कि थर्टी परसेंट का डाउनफॉल है और सेम मल्टी चेन में भी थर्टी एट परसेंट का डाउनफॉल है। ये क्यों हुआ है? क्योंकि कुछ एक्सचेंजेस से इनको डीलिस्ट किया गया है और उन एक्सचेंजेस ने जब इसको डीलिस्ट करने की अनाउंसमेंट की तो अनाउंसमेंट के बाद थोड़ा सा पैनिक क्रिएट हुआ कि इतने बड़े एक्सचेंज क्यों क्रिएट कर रहे हैं, क्यों इसको डीलिस्ट कर रहे हैं। तो ये सब जब न्यूज आई बाहर तो उसके बाद लोगों ने इसको सेल आउट करना चालू किया और सेल आउट करने की वजह से इसके प्राइस में एक अच्छा खासा डाउनफॉल ऑलमोस्ट थर्टी टू फोर्टी परसेंट का डाउनफॉल देखने को मिला। प्लस ऐसे ही काफ़ी सारे टोकन आप लोग देख सकते हैं, वो भी टोकन जो है ये भी काफ़ी डाउन चल रहा है, टेन परसेंट अपने टोटल वैल्यू का डाउन चल रहा है इस, इस टाइम पे पिछले चौबीस घंटे में। और ये टोटल लिस्ट है पिछले चौबीस घंटे में जो टॉप बड़े टोकन है, मायरो डाउन चल रहा है ट्वेंटी परसेंट। ये कुछ बड़े टोकन हैं जिनकी जो डाउन डाउनफॉल हो रहा है जिनके प्राइस में। वेन में भी डाउनफॉल हो रहा है, आपको पता होगा वेन अभी हाल ही में लिस्ट हुआ, एक सोलाना एयर एयर ड्रॉप था, उसकी भी प्राइस में इलेवन परसेंट का डाउनफॉल चल रहा है। तो ये तो दोस्तों होगा कि crypto की बातें कि कौन से कॉइन पिछले 24 घंटे में मार्केट में डोमिनेट कर, कर रहे हैं, कौन से अप जा रहे हैं, कौन से डाउन जा रहे हैं। अब उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज की। Crypto मार्केट में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आई है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले हम लोग बाइनेंस से, क्योंकि आप लोगों को पता है कि बाइनेंस और कम से कम छः से सात ऐसे एक्सचेंज है जिनकी यूआरएल को और उनके वेबसाइट को भारत सरकार ने ब्लॉक करके रखा है और उनको एप्पल स्टोर और प्ले स्टोर से भी हटाया हुआ है। और भारत सरकार चाहती है कि ये लोग अपनी India की जो पीएमएलए कॉम्प्लायंस पॉलिसी है उससे ये लोग रजिस्टर करें खुद को और उसके थ्रू ये लोग अपने बिजनेस को रन करें India में। लेकिन बाइनेंस ने क्या किया था, इंडियन गवर्नमेंट का कांटेक्ट किया था इंडियन कि आप हमारे एक एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पे और ऐप स्टोर एप्पल स्टोर पे अलाउ कीजिए और वेबसाइट को अलाउ कीजिए, जो भी टैक्सेस एंड फाइन होगा वो हम पे करने के लिए रेडी है। लेकिन बाइनेंस अभी भी इस चीज़ के लिए रेडी नहीं है कि वो India की जो मनी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग जो पॉलिसी है उसको एक्सेप्ट करे या उसको रूल्स एंड रेगुलेशन में अपने फॉलो करे। लेकिन इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ India ने उसकी इस रिक्वेस्ट को रिज्यूम रिजेक्ट कर दिया कि आप ऑपरेशन स्टार्ट करने की रिक्वेस्ट जो किया था बाइनेंस ने उसको रिजेक्ट कर दिया है। अभी देखिए उसमें हुआ क्या, crypto currency exchange Binance is engaged in discussion with the Indian government to regain access to its mobile app and website in the country following delisting from Apple app India store. जैसे कि बाइनेंस जो था लगातार भारत सरकार से डिस्कशन में था इस चीज़ को लेकर, और बाइनेंस रेडी भी है, prepare to pay taxes and penalties, it's currently unwilling to comply with the prevention of money laundering act. अब इनका क्या कहना है कि बाइनेंस जो है कोई भी टैक्स और पेनल्टी भरने के लिए तैयार है, लेकिन वो अभी इस चीज़ में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं दिख रहा है कि वो India की prevention of money laundering act यानी कि पीएमएलए की गाइडलाइंस को फॉलो करे। तो इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया है, the Indian government has rejected Binance request for a temporary resumption insisting on complete compliance with Indian legislation. देखिए इंडियन गवर्नमेंट का क्या कहना है कि टेम्परेरी हम इसको रिज्यूम नहीं कर सकते, आप फुल कंप्लायंस के साथ आओ और इसको फुल फ्लेज में रन करो। और गवर्नमेंट कुछ और भी चीज़ें कर रही है कि the government is also collaborating with banks to take action against traders using virtual private networks to access Binance website aiming to curb illegal crypto trades. और गवर्नमेंट इस चीज़ के ऊपर भी नज़र रखी है क्योंकि बहुत सारे लोग वीपीएन का इस्तेमाल करके भी बाइनेंस को यूज कर रहे हैं और वहाँ से भी मनी आ रही है। गवर्नमेंट बैंकों से भी कांटेक्ट में है और इन सब चीज़ों के ऊपर उनकी एक ऑफिशियल टीम भी मॉनिटर कर रही है सारी चीज़ों को। और उसके बारे में डिटेल में क्या दिया है, और इंडियन गवर्नमेंट जो है ये यूआरएल को ब्लॉक कर, जो वीपीएन से यूज करके लोग यूआरएल चला रहे हैं उसको भी ब्लॉक करने की पूरी तैयारी कर चुकी है। On December twenty India's financial intelligence unit under the finance ministry, इन्होंने जो शोकॉज नोटिस जारी किया था एक्सचेंजेस के लिए, एक्सचेंजेस ने उसको फॉलोअप नहीं किया। तो उसके बीच में हुआ क्या कि काफ़ी सारे एक्सचेंजेस ने ये कहा कि आप वीपीएन लगाकर यूज कर सकते हैं कंट्री एड्रेस चेंज करके वर्चुअल प्रॉक्सी एड्रेस को। तो अप्रॉक्सीमेटली लगभग चार हज़ार ऐसे बड़े ट्रेडर हैं जो बिग बिग वेल्स हैं Crypto के, वो बाइनेंस पे अभी भी ट्रेड कर रहे हैं वीपीएन का इस्तेमाल करते हुए। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार इस चीज़ को भी बंद करने की पूरी तैयारी कर चुकी है कि वीपीएन से भी आप बाइनेंस को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। और उसके बाद legal challenges and potential work out for Binance in India. Binance के लिए India में लीगल चैलेंजेस क्या क्या हैं, देखिए ये काफ़ी सारी चीज़ यहाँ पे दी गई है कि इंडियन गवर्नमेंट को रिपोर्टिंग करना है कि दस दस लाख से ऊपर के ट्रेड के ऊपर, plus know your customer KYC procedure है, प्लस डिटेक्ट करना है कि सस्पिशियस एक्टिविटी क्या हो रही है। ये सारी चीज़ें जो पीएमएलए के अंडर में आ रही हैं, एफआईयू गाइडलाइंस के अंडर में, वो सब कुछ फॉलो करना है बाइनेंस को, अदरवाइज वो यहाँ पे अपने एक्सचेंज को चला नहीं पाएंगे। और भारत सरकार ने इसके लिए अपनी तरफ से क्लियरली इंस्ट्रक्शन दे दिया है। और हाल ही में ऐसे कई कंट्रीज में हुआ तो जहाँ पे बाइनेंस ने इसको सिस्टमेटिक तरीके से अपने आप को रजिस्टर करा, जैसे कि यूके में, थाईलैंड, सिंगापुर, अलग अलग देशों में बाइनेंस ने इसके लिए अपने आप को रजिस्टर कराया वहाँ के लॉ एंड रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से। तो दोस्तों ये बाइनेंस की बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट थी और बाइनेंस अभी भी इंडियन लोग यूज कर रहे हैं। इसका भविष्य क्या होगा भारत में अभी कुछ इसके बारे में कोई क्लियरिटी नहीं है, क्योंकि भारत सरकार अपने ने अपना स्टैंड एकदम क्लियर कर दिया है कि जब तक आप हमारे टर्म्स एंड कंडीशन पे नहीं आते हो हम आपको यहाँ पे बिजनेस करने नहीं देंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये की इंपॉर्टेंट अपडेट थी बाइनेंस के ऊपर भारत सरकार से रिलेटेड। प्लस उसके अलावा मैंने अभी आपको बताया थोड़ा टाइम पहले कि कुछ ऐसे टोकन हैं जिनको मेजर Crypto एक्सचेंजेस ने डीलिस्ट कर दिया है, जिसकी वजह से उनके प्राइस में बहुत सारा डाउनफॉल देखने को मिला, जिसमें से एक है X M R Monero. Monero plummets following major crypto exchange delisting are more losses imminent. देखिए यहाँ पे हुआ क्या, मोनेरो इस महीने जो डीलिस्ट होने वाला है बाइनेंस से। बाइनेंस ने अभी अनाउंस कर दिया है कि मोनेरो को 20 फरवरी को अपने प्लेटफॉर्म से डीलिस्ट कर रहे हैं। तो इस न्यूज़ की वजह से मार्केट में काफ़ी सारा पैनिक सेल हुआ मोनेरो में, और मोनेरो का प्राइस जो है थर्टी परसेंट के अराउंड डाउनफॉल हुआ पिछले 24 घंटे में। और बाइनेंस को इसके लिए बहुत सारा क्रिटिसिज्म भी झेलना पड़ा है। डीलिस्टिंग की न्यूज आने के बाद बाइनेंस को काफ़ी सारे लोगों ने क्रिटिसाइज भी किया इसके लिए कि मोनेरो को क्यों डीलिस्ट कर रहे हैं, क्योंकि मोनेरो एक अच्छा खासा प्राइस है और लोग इसके लिए बाइनेंस को जिम्मेदार मानते हैं कि जो प्राइस डंप हो रहा है इसके लिए लोग बाइनेंस को क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि बाइनेंस इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो दोस्तों एक ये इन्फॉर्मेशन थी। और बाइनेंस ने कुल टोटल चार ऐसे कॉइन है जिनको डीलिस्ट करने का प्लानिंग किया है। उसमें आप लोगों को मैं बता देता हूँ एक बार, अगर आप लोगों के पास ये टोकन रहेंगे तो आप इनको जरूर सेल आउट कर दें। एरागोन है यानी कि ए एन टी जिसका सिंबल है, मल्टी चैन है, मल्टी टोकन है, वही है एंड मोनेरो। ये चार टोकन को 20 फरवरी को बाइनेंस जो है डीलिस्ट करने वाली है। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अगर आपके पास ये चारों में से कोई भी टोकन होगा तो आप उसको या तो यूएसडीटी में कन्वर्ट कर लें या तो किसी अदर एक्सचेंज पर ट्रांसफ़र कर लें जहाँ पे ये इसकी ट्रेडिंग हो रही है।
उसके अलावा एक नई लिस्टिंग हुई कल बाइनेंस पे डी वाई एम यानी कि डायमेंशन, और डायमेंशन टोकन लिस्टिंग के बाद 40% सर्ज हुआ इसके प्राइस में और ये लगभग पाँच डॉलर में ट्रेडिंग चल रहा है इस टाइम पे। और इसका डिस्ट्रीब्यूशन एयर ड्रॉप बहुत तेजी से लोगों को एयर ड्रॉप भी डिस्ट्रीब्यूट किया गया था। आप लोग देख सकते हैं डी वाई एम का एयर ड्रॉप प्रोसेस चला था, वो भी दिया गया था। Two hours off after its debut, Dymension token surged 40% after its airdrop was distributed to millions of users on major centralized exchanges such as Binance. Binance के लिस्टिंग के बाद 40% का ग्रोथ हुआ और इसका एयर ड्रॉप लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किया गया। और एयर ड्रॉप का इन्होंने क्राइटेरिया रखा था और कितना एयर ड्रॉप डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। टोटल सप्लाई का लगभग 8% जो है कल एयर ड्रॉप 7% जो है डिस्ट्रीब्यूट किया गया कल मार्केट में। और डायमेंशन, डायमेंशन टीम ने इसके लिए क्या क्राइटेरिया रखा था, जैसे कि आपके पास इथेरियम लेयर टू ब्लॉकचेन पे ट्रांजैक्शन होना चाहिए, सेलेस्टिया की होल्डिंग होनी चाहिए, आपको एटम टोकन की होल्डिंग चाहिए, ओस्मो की स्टेकिंग चाहिए थी और ऐसे अलग अलग एक्टिविटी सोलाना प्लेटफॉर्म पे करनी थी। ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था और जो लोग इसके लिए एलिजिबल थे उनको लगभग वन बिलियन सप्लाई कल डिस्ट्रीब्यूट की गई है मार्केट में टोटल सप्लाई का। और करंट में इसका प्राइस जो चल रहा है 4.9 के अराउंड चल रहा है डॉलर में, तो इसके, इसका 370 मिलियन का मार्केट कैप जनरेट हुआ है पिछले 24 घंटे में। तो दोस्तों ये एक डायमेंशन टोकन है, ये बाइनेंस पे है, आप लोग जाके इसको चेक कर सकते हैं। इसके प्राइस में भी अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल रहा है क्योंकि अभी इसकी पूरी सप्लाई मार्केट में है नहीं, तो इसके लिए इसके ऊपर कुछ कहना पॉसिबल नहीं है। उसके अलावा एक न्यूज़ थी कि Indian India moves cautiously on CBDC to address privacy concern, जिससे कि आप लोगों को पता है इस इंडियन गवर्नमेंट ने अपना खुद का सीबीडीसी यानी कि सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को लॉन्च करने का काफ़ी टाइम से प्लानिंग किया हुआ है। तो इसको लेकर काम चल रहा है तेजी से, लेकिन बहुत सावधानी से काम चल रहा है क्योंकि भारत सरकार भी जानती है कि किसी इसको चीज़ को लॉन्च करने के बाद सीबीडीसी को बहुत सारे ऐसे प्राइवेसी कंसर्न्स आने वाले हैं, उन सब सारी चीज़ों को एनालाइज किया जा रहा है और एक एक करके उन चीज़ों को सॉर्ट आउट किया जा रहा है और उसके बाद ही सीबीडीसी जो है मार्केट में फुल्ली तरीके से लॉन्च किया जाएगा। ये several banks including HDFC, Kotak Mahindra Bank, Axis, Canara reportedly encourage their employees to deposit funds in CBDC instead of fiat currency, contributing to the achievement. और बहुत सारे बैंकों ने अपने एम्प्लॉयज़ को सीबीडीसी में ही फंड डिपो-, डिपॉजिट करने के लिए जो है इंकरेज कर रहे हैं ये लोग, ताकि ये जो प्रोग्राम चल रहा है इसको ज़्यादा से ज़्यादा इनको इंकरेजमेंट मिले और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेस मिल सके भारत सरकार को। No mandate on tax. The RBI, historically known for its opposition to crypto both domestically and globally, clarified that crypto taxation is not within its mandate. This clarification suggests that RBI might not object if the Indian government decide to reduce the okay. RBI ने ये भी एक अपना स्टैंड क्लियर किया है कल के डेट में कि अगर भारत सरकार crypto के ऊपर फाइनेंशियल मिनिस्ट्री जो है अगर टैक्स रिड्यूस करना चाहती है तो उसमें आरबीआई कोई इंटरफेरेंस नहीं करेगा, वो भारत सरकार जो फैसला चाहे ले सकती है, इसके लिए आरबीआई अपोज नहीं करने वाला है। तो हो सकता है कि आने वाले दो से तीन महीनों में इसके ऊपर कुछ जानकारी मिले हमको, हो सकता है crypto में कुछ अपडेट आए तो टैक्सेस में कुछ रिलीज मिल सके, लोगों को राहत मिल सके भारतीय इंडियन crypto यूजर्स को। तो फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये सारी इन्फॉर्मेशन और लोगों तक भी पहुंच सके। धन्यवाद, जय हिंद।